हेलो भाइयों, इस वीडियो के अंदर अपने पर बात करेंगे जो आज के दिन यहाँ पर ECS T10 Italy का सेकंड मैच होगा जो खेला जाएगा Markhor Milano versus Bergamo cricket club के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो जो है लास्ट तक वॉच करना है, आपको एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो ये जो मुकाबला है स्टार्ट होगा दो बज के पैंतालीस मिनट पर, तो ये होने वाला है मैच नंबर टू और मैच जो है सेम वेन्यू पर खेला जाएगा जहां पर पहला मुकाबला भी यहाँ पर खेला जाएगा। सबसे ज़रूरी चीज़ क्या है भाइयों कि अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को जो नहीं किया है तो सबसे पहले आपको टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि लास्ट मोमेंट अपडेट यहीं पर आएंगी, जैसे कि ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर हो गया, फाइनल टीम वगैरह हो गई, सब चीज़ें यहीं पर आएंगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि ज्वाइन होना जरूरी है, लास्ट मोमेंट अपडेट यहीं पर आएंगी। पिच रिपोर्ट सेम है, आर्टिफिशियल विकेट है तो कोई ज्यादा फालतू बकवास करने की उसमें चीज है नहीं। अब देखो मरखोर की टीम की बात करें ना, तो इनकी टीम का ये पहला मैच होने वाला है आज के दिन का। ओपन की तरफ से कर सकते हैं इशफाक अहमद और अशजाद भट्ट, फिर आ सकते हैं यहाँ से अहतसम जावेद, विशाल हुसैन, खुर्रम सज्जाद, मोहम्मद मुनीब, हुसैन कबीर, यहाँ से खबर नदीम, रफ्तूर रफत, वकर तोकीर और ओमिर अकिल। तो ये इनका मोस्ट लाइकली प्लेइंग इलेवन रह सकता है विद बैटिंग ऑर्डर। बाकी इनका जो ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर आएगा उससे भी अपन को चीजें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। अब देखो इनके इन सभी बैटिंग, इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में इन सभी प्लेयर्स के स्टेट्स देखते हैं। तो अशफाक अहमद जो है ना, ये टी टेन वगैरह नहीं खेले, लेकिन इसने अभी 2024 के अंदर अपने क्लब के लिए चार मैचेस खेले, उसमें छियासी रन है और छह विकेट है पंद्रह ओवर डाल के। मतलब इस बंदे ने अपने क्लब के लिए बैटिंग भी की है अभी और बॉलिंग भी इसने करवाई है। अजाद भट्ट ये तो बहुत ही कमाल का आपको पता है बैटर है, मेन काम इसका बैटिंग है, बॉलिंग भी हाल, हाल के टाइम में इसने करवाई है। 2024 में सत्रह टी टेन में आठ सौ इकहत्तर, बासठ के एवरेज, आठ विकेट है। रिसेंट फॉर्म पचास जीरो विकेट, बयालीस दो विकेट, एक सौ अट्ठाईस छह जीरो विकेट है। बहुत कमाल का फॉर्म भी है इनका। अहतसाम जावेद की अगर मैं बात करूं 2023 के अंदर आठ टी टेन में एक सौ चौदह उन्नीस का एवरेज है, रिसेंट फॉर्म बाईस पाँच एक चौबीस चौदह है। ये भी बैटिंग कर सकता है थोड़ी बहुत। विशाल हुसैन है, इसके नाम टी टेन में तीन मैच में बारह रन दो विकेट है। टी ट्वेंटी में अपने क्लब के लिए चार मैच में उनहत्तर रन है, रिसेंट फॉर्म छह रन पांच जीरो विकेट एक दो विकेट है। खुर्रम शहजाद है, इसके नाम अगर आप देखोगे इक्कीस टी टेन में एक सौ अट्ठाईस रन तेरह विकेट है, तीस ओवर डाल के बॉलिंग करवाई है थोड़ी बहुत, और रिसेंट फॉर्म नौ जीरो विकेट चार जीरो एक विकेट तीन एक है, लेकिन ओवर इसके कटते हैं, ये चीज आप ध्यान में रखना। मोहम्मद मुनीब चार मैच में एक सौ चौदह है, ये ऊपर भी बैटिंग कर सकता है, अगर ऊपर बैटिंग करता है तो अच्छा पिक अपने लिए बन जाएगा। अभी के लिए यहाँ से इंपॉर्टेंट कौन है, देखो अशफाक अहमद इंपॉर्टेंट है, ऑलराउंडर है, अजाद भट्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ से खुर्रम शहज़ाद एकमात्र ऐसा प्लेयर है जिसको आप टीम में रख सकते हो, बाकी कोई उतना खास प्लेयर यहाँ पर है नहीं। नेक्स्ट जो प्लेयर है यहाँ पर प्लेइंग इलेवन के, उनकी अगर बात करें तो हसनैन कबीर है। इनके नाम अगर आप देखोगे यहाँ पे तो यहाँ पर देखो छह टी टेन में उनहत्तर रन तीन विकेट है, नौ ओवर डाल के। टी ट्वेंटी में चार मैच में तिरसठ रन पांच विकेट है, बारह ओवर डाल के। मतलब बैटिंग करेगा नीचे आके और उसके साथ में बॉलिंग भी ये करवाता है। रिसेंट फॉर्म दस जीरो विकेट, सत्ताईस एक विकेट, एक एक विकेट और छब्बीस जीरो विकेट है। खबर नदी में सात टी टेन में इसके नाम तैंतालीस रन जीरो विकेट है। टी ट्वेंटी में एक मैच में दस run, recent form नौ बैटिंग बीस एक नौ बैटिंग दो, उतना खास फॉर्म इसका नहीं है। यहाँ से रफ्तुर रफत जो है ना, ये जो बंदा है टी टेन तो नहीं खेला, लेकिन टी ट्वेंटी में इसने अपने क्लब के लिए ना चार मैच में चौदह रन किए और सात विकेट है, तेरह ओवर डाल के, बहुत अच्छी बॉलिंग कराई है इसने। वकर तौकीर है, पांच टी टेन में चार विकेट है, नौ ओवर डाल के, क्लब के लिए चार मैच में तीन विकेट है, सोलह ओवर डाल के, रिसेंट फॉर्म जीरो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और जीरो विकेट है। उमेर अकील है, टी ट्वेंटी के अंदर तीन मैच में सात रन दो का एवरेज है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं ना, वो है देखो एक तो हसनैन कबीर है, इसके अलावा रफ्तुर रफत है और वकर तौकीर है। ये तीन ऐसे बॉलर हैं जिनको आप स्पेशली अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है बिल्कुल आप इनको टीम में रख के चल सकते हो। बाकी जो इनके बेंच पर प्लेयर है उनकी अगर मैं बात करूं अब, तो बेंच पर कौन है? बेंच पर है यहाँ पर आप देखोगे अब्दुल्ला अब्दुल्ला, ये भी बॉलर है, इसके नाम आप देखो पंद्रह मैच में पिचासी रन बारह विकेट है यहाँ पर टी टेन के अंदर, और रिसेंट फॉर्म बारह जीरो विकेट, पैंतीस एक विकेट, दो विकेट, दो जीरो विकेट, तीन विकेट है। मुबासर अमीन है, सत्रह टी टेन में तीन सौ बत्तीस रन पच्चीस का एवरेज, जीरो विकेट है। दो हजार बाईस में चार मैच में छियालीस तेईस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म तिरासी चार बारह जीरो विकेट, सोलह चौदह जीरो विकेट है, खेलता है तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। फराज अली आठ टी टेन में सात विकेट है, ग्यारह ओवर डाल के, टी ट्वेंटी में दो मैच में तीन विकेट, रिसेंट फॉर्म एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, एक विकेट और तीन विकेट है। बॉलिंग करवाता है, बहुत अच्छी है। फिर आएंगे यहाँ से हसनैन अंसारी, इनके नाम अगर आप देखोगे तो पांच टी टेन में चार विकेट है, नौ ओवर डाल के, टी ट्वेंटी में एक मैच में जीरो विकेट है। यहाँ से सुल्तान जमील क्लब के लिए दो टी ट्वेंटी मैच में दो विकेट है, पांच ओवर डाल के। अरमान अमजाद, अतर मोहम्मद, अहमद मलिक और मीर कामरान के यहाँ पर नाम तो थे स्क्वाड में, लेकिन ये सब खेले नहीं है अपने क्लब के लिए, तो इनके रिकॉर्ड नहीं है। इनकी तरफ से स्टार्टिंग ओवर्स यहाँ पर डाल सकते हैं मोस्ट लाइकली एच कबीर और उनके साथ में खुर्रम सरदार, डेथ में आ सकते हैं वकर तौकीर और आर रफत मेरे हिसाब से डेथ में आ सकते हैं। तो ये तो बात हो गई मरखोर की टीम की जिनका ये पहला मैच है। अब देखो बीसीसी की जो टीम है ना, इनका ये दूसरा मैच रहेगा। पहला जो मुकाबला इनका स्टार्ट हो जाएगा बारह पैंतालीस में, और उसमें से इनकी टीम के बारे में आपको बहुत कुछ आइडिया लग जाएगा, जैसे कि उस मैच में ये क्या बैटिंग ऑर्डर खिलाते हैं और कौन कौन से प्लेयर को पूरे ओवर डालने का मौका देते हैं, तो वो चीज आपको समझ में आएगी। बाकी मैं बता चुका हूँ एक बार, एक बार और आपको इनके स्टेट्स बता देता हूँ। ओपन कौन करेगा, दारा सिको, कासिम कुरैशी, ये मैं जो इनके क्लब के मैच हुए उस हिसाब से बता रहा हूँ। बाकी पहले मैच से तो अपन को चीजें क्लियर हो ही जाएंगी। फिर बलजीत सिंह, जसप्रीत सिंह, सोनू लाल, मनदीप सिंह, संतोख सिंह, राजपाल सिंह, गुरविंदर सिंह, हर, हरदीप सिंह और यहाँ से मनप्रीत सिंह। तो ये इनकी टीम का प्लेइंग इलेवन रह सकता है। अब देखो इन सभी प्लेयर्स के अगर स्टैट्स देखें अपन यहाँ पे, तो देखो धारा सिको जो है ना बहुत कमाल का ऑलराउंडर प्लेयर है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करता है। 2023 में 10 मैच में 145 बारह विकेट है। रिसेंट फॉर्म दस ज़ीरो विकेट, बाईस ज़ीरो विकेट, नौ तीन विकेट, ग्यारह एक विकेट है। कासिम कुरैशी अगर टॉप ऑर्डर में खेलता है तो इंपॉर्टेंट रहेगा। टी ट्वेंटी के अंदर चार मैच में तिरपन तीन विकेट है क्लब के लिए। रिसेंट फॉर्म चार ज़ीरो विकेट, एक विकेट, नौ बैटिंग नौ बैटिंग है। अगर नीचे खेलेगा ना तो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा ये। बलजीत सिंह ये ऑलराउंडर प्लेयर है, बिल्कुल टीम में होना चाहिए। 2023 में 16 मैच में एक सौ तैंतालीस सात विकेट है। Recent form zero wicket zero wicket zero zero wicket, नौ एक विकेट एक विकेट है। जसप्रीत सिंह सीवीसी की चॉइस वाला प्लेयर है, बैटिंग प्लस दो ओवर की बॉलिंग आपको देगा। 19 मैच में 109 रन 22 विकेट है, 32 ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म सात एक विकेट, तीन दो विकेट, बीस दो विकेट, छह दो विकेट है। सोनू लाल 2023 में 10 मैच में इकसठ है, नीचे खेल देगा तो उतना इंपॉर्टेंट रहेगा नहीं। मनदीप सिंह यहाँ पर अगर बॉलिंग मिलती है तो विकेट निकालता है। इसके नाम आप देखो 22 टी टेन में एक सौ इकतीस रन अठारह विकेट है, 22 ओवर डाल के। रिसेंट फॉर्म दो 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 विकेट दो विकेट और बारह जीरो विकेट। तो आप देखो जब बॉलिंग मिलती है ना विकेट लेता है। तो यहाँ से जो ज्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है वो है धारा सिको, यहाँ से बलजीत सिंह, जसप्रीत सिंह और मनदीप सिंह। और अगर यहाँ पर कासिम कुरैशी टॉप ऑर्डर में खेलता है तो इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज उतना इंपॉर्टेंट यहाँ पर नहीं रहेगा। नेक्स्ट जो प्लेयर रह सकते हैं प्लेइंग इलेवन में वो है यहाँ पर संतोख सिंह, जिनके नाम टी ट्वेंटी में एक मैच में चार रन है। राजपाल सिंह चार टी ट्वेंटी में छह रन तीन विकेट है, दस ओवर डाल के। ये बंदा भी बॉलिंग करवा सकता है अगर इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो। गुरविंदर सिंह नौ टी टेन में तीन विकेट है। हरदीप सिंह यहाँ पर दस मैच में छह विकेट है, ये आपको दो ओवर देगा। हालांकि पावर प्ले में ज्यादातर बॉलिंग डालता है। Recent form zero wicket zero wicket एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट है। और मनप्रीत सिंह एक मैच में एक रन है। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकते हैं आपके लिए, एक तो हरदीप सिंह है, और अगर पहले मैच में राजपाल सिंह को बॉलिंग मिलती है तो आप ट्राई कर सकते हो। बाकी हरदीप सिंह इनका मेन बॉलर है। और ये सब इनके बेंच के प्लेयर्स हैं जिनके स्टेट्स मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ। इनके भी अगर कोई खेलता है इनमें से तो स्टेट्स मैंने यहाँ पर दिए हुए हैं। स्टार्टिंग ओवर डाल सकते हैं बी सिंह, एस सिंह और डेथ में आ सकते हैं जे सिंह और धारा सिंह को। एनालिसिस वाला जो पार्ट इस मैच का हो चुका है कंप्लीट। अब चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले आपका टेलीग्राम चैनल से जुड़ना जरूरी है, क्योंकि पहले मैच में बीसीसी के में क्या होगा उस हिसाब से जो भी फाइनल टीम रहेगी वो यहीं पर आएंगी और लास्ट मोमेंट अपडेट भी यहीं पर आने वाली है। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में आपको टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप बहुत आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। फिलहाल के लिए बात कर लेते हैं डेमो टीम की। डेमो टीम के अंदर मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से एम मुनीब को रखा है क्योंकि और ऑप्शन थे नहीं। इनके अलावा ए जावेद को रखा है बैटिंग सेक्शन से। यहाँ से रखा है अशजाद भट्ट, मनदीप सिंह, जसप्रीत सिंह, धारा सिको, यहाँ से अशफाक अहमद, बलजीत सिंह, यहाँ से वकर तोकीर, एच सिंह और यहाँ से आर रफत। कैप्टन धारा सिको, वाइस कैप्टन जसप्रीत सिंह है, लेकिन अशजाद भट्ट भी बहुत तगड़े सीवीसी के चॉइस रहेंगे। लेकिन अभी के लिए यही टीम है। लास्ट मोमेंट जो भी अपडेट्स रहेंगे सब मिलेंगे टेलीग्राम पे। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।